नमस्कार दोस्तों, आप सबका एक बार फिर स्वागत करते हैं Kargawal Misty के ऑनलाइन पोर्टल पे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की डिस्कस को, जो कि राजस्थान लोक सेवा आयोग के द्वारा जो हाल ही में वैकेंसीज निकाली गई हैं Vidhi rachanakar पोस्ट हेतु। ये टोटल वैकेंसीज की बात करें तो पाँच वैकेंसीज है, जिसमें जनरल और साथ ही आपकी ओबीसी कैटेगरी से वैकेंसीज निकाली गई हैं। तो चलिए शुरू करेंगे आज की इस विस्तृत विज्ञापन को डिस्कस करना। यहाँ से आप लोग देख सकते हैं। साथ ही मैं आपको ये बता दूं कि इसके अंदर अपन कंप्लीटली क्वालिफिकेशंस क्या रहेगी और उसके पास में लास्ट डेट और आपकी स्टार्टिंग डेट क्या रहेगी और कौन-कौन अभ्यर्थी इसके लिए एलिजिबल है वो भी अपन बात करेंगे, और साथ ही इसके लिए एप्लीकेशन फ़ीस कितनी लगेगी वो भी अपन डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करेंगे एडवर्टाइजमेंट। यहाँ पे आप लोग देख पा रहे हो हाल ही में RPSC के द्वारा ये जारी किया गया है। अगर बात करें इस पे Vidhi rachanakar एग्जाम 2021 यानी कि 2021 में हाल ही में वैकेंसीज Vidhi rachanakar पद हेतु निकाली गई हैं। टोटल पदों के पदों की बात करें तो आपके पांच पद के ऊपर ये वैकेंसीज निकाली गई है और इसमें बढ़ोतरी और बढ़ोतरी डिपार्टमेंट के द्वारा यहाँ पे की जा सकती है। टोटल यहाँ पे पांच वैकेंसीज है जो कि आपके राजस्थान विधि रचना सेवा नियम के अंतर्गत निकाली गई है और ये सभी वैकेंसीज गैर टीएसपी यानी कि नॉन टीएसपी एरियाज के लिए निकाली गई है। और इसके आवेदन की बात करें तो ये सभी ऑनलाइन एप्लीकेशन ही आपको भरने होंगे। अगर बात करें टोटल वैकेंसीज की तो जनरल कैटेगरी से आपके पास में यहाँ पे जो मेल कैंडिडेट है उसकी तीन वैकेंसीज है। साथ ही सामान्य महिला की अगर बात करें तो एक वैकेंसी, इस प्रकार से आपकी चार वैकेंसी होगी और एक वैकेंसी आपकी ओबीसी में मेल कैंडिडेट के लिए यहाँ पे रखी गई है। तो टोटल आपके पास में पांच वैकेंसीज RPSC के द्वारा Vidhi rachanakar पद हेतु यहाँ पे निकाली गई हैं। चलिए नेक्स्ट अपन बात कर लेते हैं इसकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन की, यानी कि किस कौन कौन इसको फिलअप कर सकते हैं, कौन कौन इसको फिलअप नहीं कर सकते। अगर बात करें इसमें तो आपके पास में सबसे पहले तो दो साल का लो कोर्सेस आपके पास में होना चाहिए। साथ ही हो सकता है कि ओल्ड स्कीम्स की अगर बात करें and three year courses under the new schemes, यानी पहले जो स्कीम्स थी ये क्वालिफिकेशंस की, ये दो साल का लॉ कोर्सेज थी। अभी हाल ही में जो ये कोर्सेज करवाया जा रहा है वो तीन साल का करवाया जा रहा है, तो वो भी यहाँ पे एलिजिबल है। यहाँ पे bachelor of law professional of university establish in by law in India. उसके बाद में आपके पास में इंग्लिश और हिंदी सब्जेक्ट से होने चाहिए इन बी ए एग्जामिनेशंस में। उसके बाद में वर्किंग नॉलेज भी आपके पास में होना चाहिए, जो कि हिंदी लिखे लिखे आपको लिखनी आनी चाहिए, देवनागरी स्क्रिप्ट और नॉलेज ऑफ राजस्थान कल्चर, राजस्थान का कल्चर का भी आपको नॉलेज होना चाहिए। तो ये अपने पास में एजुकेशन क्वालिफिकेशन थी। अगर मोटे मोटे अगर आप, आपसे बात करूं तो यहाँ पे आपके पास में लॉ ग्रेजुएट जिन्होंने किया है वही इस एप्लीकेशन फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं, बाकी लोग इसको फिलअप नहीं कर सकते। नेक्स्ट अगर बात करें तो आपके जो इंटरव्यूज होंगे तो इसका सिलेक्शन प्रोसेसर है वो आपको देख लेते हैं। इसमें आपका रनिंग पे जो होगा वो एल इलेवन होगा, जिसमें बयालीस सौ पे ग्रेड होगा और फिक्स पे आपको यहाँ पे पे होगा। आयु सीमा की बात करें तो आपका 21 वर्ष से लेके 40 वर्ष के बीच में यहाँ पे रहने वाली है। साथ ही कैटेगरीज के अकॉर्डिंग आपको रिलैक्सेशन एज में दे दिया जाएगा। नेक्स्ट अगर बात करें तो नेक्स्ट आपके पास में कुछ इस प्रकार से चयन प्रक्रिया आपके रहने वाली है।
अगर सिलेक्शन प्रोसेस आगे की बात करें तो अभ्यर्थी का चयन प्रतियोगी परीक्षा एवं साक्षात्कार के माध्यम से यहाँ पे लिया जाएगा। यानी कि सबसे पहले आपका रिटन एग्जामिनेशन ऑब्जेक्टिव बेस्ड यहाँ पे लिया जाएगा, उसके बाद में उसको क्वालिफाई करने के बाद में आपका इंटरव्यू भी यहाँ पे लिया जाएगा और इंटरव्यू में फाइनली सिलेक्शन के आधार पे आपको यहाँ पे सिलेक्शन किया जाएगा। नेक्स्ट अगर बात करें तो परीक्षा का स्थान यहाँ पे रहेगा जो वो आपका समय के अनुसार आपका विभाग वाइज यहाँ पे दे दिया जाएगा। नेक्स्ट अगर बात करें पाठ्यक्रम की तो पाठ्यक्रम में आपके पास में टोटल अगर बात करें टोटल सौ मार्क्स आपके जो सब्जेक्ट है उससे रहने वाले हैं और सौ मार्क्स जो आपके रहेंगे वो कल्चरली और ट्रांसलेशन हिंदी पर्टिकुलर लैंग्वेजेस जो भी आपकी लैंग्वेज रहेगी उससे रहने वाले हैं, तो ये भी आप लोग देख लीजिएगा। अगर आवेदन की तिथि की बात करें तो 18 जनवरी 2021 से लेके 16 फरवरी 2021 के बीच में मध्य रात्रि 12 बजे तक आप इसको फिलअप कर सकते हो। मैं वापस रिपीट कर देता हूँ, 18 जनवरी से लेके 16 फरवरी के बीच में इसकी लास्ट डेट रहने वाली है। अगर आवेदन की प्रक्रिया की बात करें तो आप सिंपली राजस्थान की ऑफिशियल वेबसाइट्स पे जाके, जो कि आपके सामने R P S C dot Rajasthan dot G O V dot in करके हैं, इस पर आप फिलअप कर सकते हो। साथ ही आपके पोर्टल एस एस पोर्टल से भी आप इसको फिलअप कर सकते हो। नेक्स्ट अगर बात करें तो ऑनलाइन प्रक्रिया में आपको जो आपका जो शुल्क होगा वो आपको तीन सौ रुपये निर्धारित किए गए हैं, तो आपको तीन सौ रुपये यहाँ पे देने होंगे। साथ ही दौरान आवेदन पत्र में अंतिम अगर आपके पास में किसी प्रकार की त्रुटि यहाँ पे रह जाती है तो उसको त्रुटि को सुधारने के लिए आपको तीन सौ रुपये दिए जाएंगे, यानी कि दस दिन का आपको समय दिया जाएगा किसी भी अगर आपके एरर यहाँ पे। और शुल्क की बात करें जो एग्जामिनेशन शुल्क यहाँ पे लगने वाला है, सामान्य वर्ग के लिए यहाँ पे तीन सौ पचास होंगे, उसके बाद में आपका नॉन क्रिमिनल यानी कि ओबीसी कैटेगरी से दो सौ पचास होंगे, साथ ही उससे नीचे आपके वन फिफ्टी रुपीज़ होंगे। तो ये अपने पास में था इसका कंप्लीटली इसका ऑनलाइन एप्लीकेशन फ़ीस का पेमेंट। आगे अगर बात करें तो ए, आपके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जो सर्टिफिकेट्स रहने वाले हैं वो आप लोग यहाँ पे देख लीजिएगा, मैं आपको पीडीएफ प्रोवाइड यहाँ पे करवा दूंगा। तो ये अपने पास में थी हाल ही में RPSC के द्वारा जो आपका Vidhi rachanakar पद हेतु जो वैकेंसीज पांच वैकेंसीज निकाली गई है उसका कंप्लीटली एनालिसिस, कौन भर सकते हैं, कैसे भर सकते हैं, लास्ट डेट क्या रहेगी, कंप्लीट मैंने आपको इस वीडियोस में देने की कोशिश की। आशा करता हूँ वीडियो आपको काफ़ी अच्छा लगा होगा। Thank you, धन्यवाद।